नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप एप्लीकेशन को कैसे हाइड कर सकते हैं और एप्लीकेशन को हाइड करने के बाद जो शॉर्टकट मेथड होता है, जैसे कि फिंगरप्रिंट से एप्लीकेशन को देखना, वो भी आप कैसे कर सकते हो, इसी में है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद ऐसे स्क्रॉल कर लेना है और स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स दिखता है, इसके नीचे प्रिवेसी दिखता है, प्रिवेसी पे जाना है, हाइड ऐप पे जाना है। अगर आपने प्रिवेसी पासवर्ड नहीं सेट कर रखा होगा, ऐप लॉक नहीं लगा रखा होगा, तो पहले ऐप लॉक लगा लीजिएगा, है ना, या फिर सेट कर लीजिएगा। तो प्रिवेसी पासवर्ड आपको ड्रॉप कर देना है, ऐप लॉक का पासवर्ड। अब जिस जिस एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हो, जैसे क्रोम को मैं हाइड करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ ये फ़ोन क्लोन मेरा हाइड हो जाए, है ना, फाइल मेरा हाइड हो जाए, ट्राई मेरा हाइड हो जाए, तो चार एप्लीकेशन है मैं हिडन करना चाहता हूँ, तो चार एप्लीकेशन पर चेक मैं कर दूँगा। बाकी ये डुअल डॉट पर जाओगे तो कुछ सेटिंग होता है, जैसे कि आप अपने यहाँ पे access code चेंज कर सकते हो। अब चेंज करने का ऑप्शन क्यों दे रहा है, क्यों पहले से सेट है क्या? हाँ, #1234# पहले से आपका बाय डिफ़ॉल्ट होता है, तो आपको चेंज access code पे जाना है और यहाँ पे कोई नया कोड डालना है आपको। जैसे कि हैश डाल दिया और इसके बाद कोई भी नंबर डालो बीच में, 4 डिजिट का, 4 डिजिट का, 3 डिजिट का, 1 से 16 डिजिट का डाल सकते हो। और मैं सिर्फ ऐसा ऐसा करता हूँ, 0 के साथ रखता हूँ, है ना। तो ये देखो, ये याद कर लो, ये रेड में जो दिख रहा है यही आपका access code है और डन कर दो। अब डन हो गया है। तो अब मैं दिखाता हूँ आपको। अब देखने के लिए हिडन एप्लीकेशन को डायलर पे जाओगे, ऐसे नंबर जहाँ पे डायल करते हो वहाँ पे जाओगे, हैश डालोगे, जो नंबर आपने सेट कर रखा है डालोगे तो आपका हिडन एप्लीकेशन दिख जाएगा। दूसरा तरीका भी एक होता है हिडन एप्लीकेशन देखने का। एक बार आपने हिडन एप्लीकेशन सेट कर दिया है तो इसके बाद आपको क्या करना है कि बैक चले जाना है पासवर्ड बायोमेट्रिक्स में और इसमें फिंगरप्रिंट पे चले जाना है। फिंगरप्रिंट पे जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने 2 फिंगर ऐड कर रखा है। जब 2 फिंगर आप ऐड करोगे ना तो आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट हिडन एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा। तो जो फिंगर आप सेलेक्ट करना चाहते हो कर सकते हो। तो मैंने दूसरा फिंगर ये वाला सेलेक्ट कर रखा है। तो अभी देखो हिडन एप्लीकेशन को एक और अच्छे तरीके से देखेंगे। अभी देखो ये दिख रहा है ना आपको, यहाँ पे पावर बटन है इधर कहीं, हाँ ये रहा पावर बटन। तो ऐसे स्क्रीन ऑफ करके जब ऐसे इस फिंगर से जब आप स्क्रीन को अनलॉक करोगे ना ऐसे, तो आपको हिडन एप्लीकेशन दिख जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।